गुर्गराम समेथ हर्याना की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर एक अपडेट आप तक पहुँचें सबसे पहले हर्याना में प्राइविट और ध्योगिक इकायों की नौकरियों में हर्याना की मूल लिवासियों को 75 फीसिदी आरक्षन देने के राज्य सरकार के फैसले को हाई कोट में चुनौती दी गई गुर्गाओं इंडस्टिरियल एसोशेशन ने कानून को खारिच करने की मांग करते हुए हाई कोट में याजिका दायर की है गुर्गाओं के इंडस्टिरियल की मारे तो यह कानून इंडस्टिरी को दूसरे राज्यों में पलायन करने को मजबूर करेगा इस कानून से इंडस्ट्रीज को कई परिशानियों का सामना करना पड़ेगा जिसे अब हर्याड़ा में ओध्योगिक एकाय चलाना बेहत मुश्किल हो जाएगा और अगर सरकार इस कानून को रद नहीं करती है तो वह अपने इंडस्ट्रीज को राजिस्थान उत्तर प्रदे इसके अगेंस्ट है और दूसरा अगर आप पुरानी हिस्ट्री देखें तो जिस स्टेट ने भी अन फ्रेंडली इनवारमेंट प्रियेट किया है इंडस्ट्री के लिए उस स्टेट में से इंडस्ट्रीज गाब हो गई है अब आप देखें कि वेस्ट बैंगोल में पहले एक बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल हभुआ करता था अब वहां कुछ नहीं चलता क्योंकि ऐसी अगर आप पॉलिसिस बनाएंगे तो जो इंडस्ट्रिलिस्ट है वो भाग जाएंगे और अगर गुडगाओं में यहां पे जो इंडस्ट्रियल डवलप्मेंट है वो इंडस् यह हम बिल्कुल अगेंस्ट है हम इस कंडिशन में यहां काम ही नहीं कर पाई है वह अगर यह कहते हैं और इस मामले में स्टिकनस दिखाते हैं तो फिर हमें डेफिनिटी यहां से शिफ्ट करना पड़ेगा और हमारे पास कोई चारा नहीं है बेसिकली हमारा देश तभी पिछड़े देशों में आता है क्योंकि यहां पर जो प्रॉब्लम है यहां पर हमारे इंडिया में कि जो कैपेबिल्टी के बेसेज पर जॉब अगरा ना देके यहां पर जॉब दी जाती है हर स्टेट को जो मंत्रियें अपने इलेक्शन के चक पड़ेगी जहां पर बेसेगली यह प्रॉब्लम नहीं है दरसल जब से 75 प्रतीशत नौकरियों में आरक्षन का कानून का ड्राफ तयार हुआ था तब ही से तमाम इंडस्ट्री सरकार केस वैसले का विरोध कर रही थी लेकिन उसके बावजूद यह कानून बनाये गया जि कोशल पर आधारित होती है गुरुगराम से वी न्यूस के लिए आकाश खुराना की रिपोर्ट